हाय गाइस, सिनेमैटिक रिएक्शंस के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे Dune Part 1 मूवी की स्टोरी के बारे में। इसे डायरेक्ट किया है denis villeneuve ने और इसमें लीड में है Timothée Chalamet, Rebecca Ferguson, Oscar Isaac, Jason Momoa, Stellan Skarsgård, Josh Brolin, Javier Bardem, Dave Bautista और Zendaya. तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं मूवी को। इस मूवी की कहानी फ्यूचर में 10,129 साल में सेट है। यहाँ हम देख सकते हैं कि इंसानों ने खुद को अपग्रेड कर दिया है और अपने गैलेक्सीज के दूसरे प्लैनेट्स पर जाकर रहने लगे हैं। दोस्तों, जैसे अभी अर्थ पर बहुत सारी कंट्रीज है, सेम वैसे ही ये प्लैनेट्स भी अब कंट्रीज की तरह बन गए हैं, जिसमें अलग-अलग घराने हैं और इन सभी घरानों को लीड करता है हाउस कोरिनो। इसके लीडर को एम्परर भी कहा जाता है। इस एम्परर के पास सेर्टेक्रो नाम की एक बहुत ही बड़ी आर्मी है, जिस आर्मी के पास हाई टेक्नोलॉजीज के वेपन्स है। इस आर्मी का कोई भी मुकाबला नहीं कर सकता। वहीं पर हम अराकिस नाम के दूसरे प्लैनेट को देखते हैं। अराकिस की रेत में मिलांज नाम का एक खनिज पाया जाता है, जिसे कंज्यूम करने से super human abilities, long life और सुपर स्ट्रेंथ भी मिलती है। इसी के साथ इस खनिज से इंटरस्पेस भी ट्रेवल कर सकते हैं, वो भी लाइट स्पीड के साथ। इसी वजह से कुछ लोग इसका इस्तेमाल नशे करने के लिए करते हैं, तो कुछ लोग व्यापार और ट्रैवल करने के लिए। इन सभी खासियत की वजह से ये खनिज dune के यूनिवर्स में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अराकिस के लोगों को फ्रेमन कहा जाता है। ये लोग इस खनिज को काफी ज्यादा पवित्र मानते हैं। इस खनिज के लगातार इस्तेमाल करने की वजह से इन लोगों की आंखें नीली हो गई है। यहाँ हमें चांदनी के नरेशन से ये पता चलता है कि बहुत सालों से हाउस हार्केनेंस के लोग इस खनिज की माइनिंग कर रहे हैं, जिसे लीड करता है रेवन। फ्रेमन्स ने काफी कोशिश की रेवन को यहाँ से हटाने के लिए, लेकिन रेवन के हथियारों के आगे फ्रेमन टिक नहीं पाते। लेकिन एक दिन एम्परर के ऑर्डर पर हार्केनन्स अराकिस को छोड़ देते हैं। किसी को भी समझ नहीं आता कि आखिर ये फैसला क्यों लिया गया है। इसके बाद हमें कैलेडोन नाम का एक दूसरा प्लेनेट दिखाया जाता है, जो एट्रेडिस के कंट्रोल में है। यहाँ हम पॉल एट्रेडिस को देखते हैं, जो मूवी का लीड कैरेक्टर है। पॉल अपनी माँ जेसिका के साथ बैठ के खाना खा रहा है। दोस्तों, जेसिका एक विच क्लैन बेनी जेसेरेट से बिलोंग करती है। ये क्लैन दूसरे बाकी सभी क्लैंस को सपोर्ट करता है। यहाँ जेसिका पॉल को कहती है कि काफी समय पहले बेनी जेसेरेट क्लैन को एट्रेडिस की सुरक्षा के लिए लगाया गया था। उसे लीड कर रहे थे तुम्हारे पिता ड्यूक लेटो। तभी मुझे तुम्हारे पिता से प्यार हो गया। इसके बाद तुम इस दुनिया में आए। दोस्तों, बेनी जेसेरेट क्लैन के पास बहुत सारे सुपर ह्यूमन पावर्स होती है, जैसे कि फ्यूचर को प्रेडिक्ट करना, किसी का भी माइंड कंट्रोल करके उसे अपने हिसाब से ऑर्डर देना, यहाँ जेसिका अपनी तरह पॉल को कुछ जादुई पावर सिखा रही होती है। यहाँ पॉल अपनी माँ को कहता है कि मुझे काफी टाइम से कुछ सपने आ रहे हैं, मुझे मेरे सपने में कुछ दिख रहा है जो फ्यूचर में सच होने वाला है। मुझे मेरे सपने में एक नीली आंखों वाली फ्रेमन दिखाई देती है। दोस्तों, ये नीली आंखों वाली लड़की का नाम चांदनी है। यहाँ जेसिका पॉल को कहती है कि तुम अपने पावर्स को यूज करके मुझसे ये पानी का ग्लास मंगवाओ। यहाँ पॉल ट्राई करता है और जेसिका उसे पानी का ग्लास दे देती है, लेकिन कहती है कि अभी भी तुम्हें बहुत मेहनत करनी है। इसके बाद हम एम्परर के एक मैसेंजर को देखते हैं जो एट्रेडिस से मिलने आया है। वो मैसेंजर लेटो को बताता है कि अब तुम्हें हार्किनेंस की जगह अराकिस के खनिज निकालने का काम मिला है। यह सुनकर लेटो के एडवाइजर को कुछ गड़बड़ लगती है, बट ऑर्डर तो एम्परर से आया है, इसलिए लेटो बिना कुछ बोले ऑर्डर स्वीकार लेता है और अपने अंगूठी से उस पर मोहर लगा देता है। यहाँ पर जेसिका की नज़र एम्परर की पावरफुल विच एलिना पर पड़ती है। दोस्तों, एलिना जेसिका की टीचर हुआ करती थी। सब कुछ सही सलामत होने के बाद हमें डंकन को दिखाया जाता है। यहाँ पर पॉल डंकन से मिलता है जो लेटो का सेनापति है और पॉल का बहुत ही खास दोस्त है। यहाँ डंकन एट्रेडिस की वो सारी अरेंजमेंट कर रहा है जिससे वो अराकिस जाकर उस खनिज को ले सके। यहाँ पॉल डंकन को कहता है कि मैं भी तुम्हारे साथ आना चाहता हूँ, लेकिन डंकन उसे कहता है कि नहीं, मैं तुम्हें लेके जा नहीं सकता और अभी तुम फुल्ली ट्रेंड नहीं हुए हो। यहाँ पॉल डंकन को कहता है कि मैंने मेरे सपनों में देखा है कि तुम्हारी मौत कैसी होगी, इसीलिए तुम सावधान रहना। डंकन कहता है कि मैं सब कुछ अपने हिसाब से संभालूंगा। इसके बाद हम लेटो को देखते हैं। यहाँ पर पॉल भी आ जाता है। लेटो पॉल को कहता है कि एम्परर चाहते हैं कि हम अपनी पूरी फैमिली और सेना के साथ अराकिस जाए और वहाँ के खनिज को लेके आए। एम्परर चाहता है कि हमारी लड़ाई फ्रेमन से हो जाए और इस लड़ाई में हम दोनों कमजोर हो जाएंगे, जिस वजह से इस खनिज पर एम्परर की सत्ता होगी। इसके रिप्लाई में पॉल लेटो से कहता है कि मैं वहां पर जाकर फ्रेमन से दोस्ती करना चाहता हूँ ताकि जरूरत पड़ने पर वो लोग हमारी मदद कर सके। लेटो कहता है कि मेरे बाद तुम एट्रेडिस के राजा बनोगे। यहाँ पॉल कहता है कि अगर मैं राजा नहीं बनना चाहता हूँ तो? इस पर लेटो कहता है कि मैं भी पहले राजा बनना नहीं चाहता था, लेकिन मेरे पिताजी की मौत के बाद सारी सत्ता मेरे हाथों में आ गई। तुम भी एट्रेडिस को सही से लीड करोगे, मुझे पता है। इसके बाद हम पॉल को ट्रेनिंग करते हुए देखते हैं। यहाँ गर्नी आता है और पॉल को कहता है आज मैं तुम्हारी ट्रेनिंग लूंगा।
इस पर पोल कहता है, आज मेरा मूड नहीं है। गर्नी कहता है, लड़ाई में दुश्मन कभी तुमसे तुम्हारा मूड नहीं पूछेगा। अब यहाँ पर इनकी ट्रेनिंग शुरू हो जाती है और यहाँ पर हम देख पाते हैं कि ये लोग खुद के प्रोटेक्शन के लिए एक एनर्जिकल शील्ड बनाते हैं। इससे उनकी बॉडी पर कोई वार नहीं कर सकता और अगर किसी ने कर भी दिया तो उसका ज़्यादा असर नहीं होता। इसके बाद हम प्लानिट हार्कनस को देखते हैं, जहाँ पर रेवन अपने मालिक बेरन को कहता है कि अराकिस की माइनिंग का काम एम्परर ने हमसे छीनकर एट्रीडिस को यानी कि लेटो को दे दिया है। ये सुनकर बेरन कहता है कि कोई बात नहीं, वैसे भी इससे हमारा ही फायदा होने वाला है। इसके बाद हमें कैलेडोन प्लेनेट को दिखाया जाता है, जहाँ पर हेलेना पोल से मिलने आई है। जेसिका पोल को नींद में से उठाकर हेलेना से मिलाने के लिए लेके जाती है। यहाँ पर जेसिका पोल से कहती है कि बस हेलेना तुमसे जो कहे वही करना है और मैंने तुम्हें जो कुछ भी सिखाया है वो याद रखना। पोल हेलेना से मिलता है और हेलेना पोल को एक बॉक्स में हाथ रखने को कहती है। दोस्तों, हेलेना यहाँ पर पोल के सपनों की जानकारी लेने के लिए आई है। यहाँ पर हेलेना पोल को एक छोटा सा टेस्ट भी देती है। हेलेना को लगता है कि पोल ही वो मसीहा है जिसकी पूरे ब्रह्मांड में चर्चा हो रही है। यहाँ पोल को बहुत दर्द होता है, फिर भी वो सहन करता है। वहीं बाहर जेसिका को भी वो दर्द महसूस हो रहा था। यहाँ पर देखते ही देखते पोल इस टेस्ट को पास कर देता है। अब बाहर जाते वक्त हेलेना जेसिका से कहती है कि अगर ये बात सही हुई और पोली मसीह हुआ तो उस पर बहुत सारे प्रॉब्लम्स आने वाले हैं और तुमने हमारी इजाज़त के बगैर पोल को विच की तालीम दी है, तुमने हमारे नियमों को तोड़ा है। जेसिका हेलेना से माफ़ी मांगती है। पोल इन दोनों की बातें सुन लेता है। ये देखकर जेसिका अपने बेटे पोल को बताती है कि मसीहा पूरे ब्रह्मांड में शांति लेके आएगा। इसके बाद एट्रीडिस वासी अराकिस के लिए निकल जाते हैं और देखते देखते एट्रीडिस की माइनिंग वाली टीम अराकिस पहुंच जाती है। यहाँ पोल एक बात नोटिस करता है कि यहाँ पर मौजूद सभी फ्रेमन मुझे उनका मसीहा समझ रहे हैं। इस पर जेसिका पोल को कहती है कि हो सकता है कि हेलेना ने ही इन लोगों को तुम्हारे बारे में बताया होगा। इसके बाद सारे एट्रीडिस एक नई सिटी में पहुंच जाते हैं। यहाँ पर पहुंचते ही लेटो अपने पूरी टीम को माइनिंग का काम स्टार्ट करने को कहता है। वहीं दूसरी तरफ हम पोल को देखते हैं जो इस सिटी में घूम रहा है। यहाँ पर घूमते हुए उसे कुछ कैदी दिखते हैं जो इस कड़कती धूप में बंद है। यहाँ पोल की मुलाकात एक माली से होती है जो कुछ पेड़ों को पानी दे रहा है। पोल उसे कहता है कि इतने बड़े रेगिस्तान में ये पेड़ कैसे जिंदा है। इस पर वो माली कहता है कि मेरी वजह से, क्योंकि मैं इन्हें रोज बहुत सारा पानी देता हूँ। ये सुनकर पोल कहता है कि क्यों ना हम इन्हें काट दें ताकि यही पानी इंसानों के लिए काम आएगा। ये सुनकर माली कहता है हम ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि ये भगवान के पेड़ है।
इसके बाद पोल दीवारों पर की तस्वीरों को देखता है। इन तस्वीरों में बहुत लंबे लंबे सैंडवर्म्स थे। इनकी लंबाई करीब 400 मीटर और चौड़ाई करीब 40 मीटर की है। इन कीड़ों की खास बात यह होती है कि ये कीड़े आवाज़ों को सुनकर अट्रैक्ट होते हैं और उस चीज़ को अपना खाना समझकर खा जाते हैं। इन कीड़ों से बचने के लिए फ्रेमन रेत पर इस तरीके से चलते हैं मानो हवा रेत को हिला रही हो। इसके बाद पोल फ्रेमन और इस जगह की कुछ वीडियोस देखता है और यहाँ के बारे में और भी जानने की कोशिश करता है। तभी अचानक दीवार में से एक हंटर कोट निकलकर पोल को मारने की कोशिश करता है। पोल इस हंटर कोट को पकड़ लेता है और इस चीज की पूरी महल में छानबीन चालू हो जाती है। इसके बाद एक दीवार को तोड़ने पर पता चलता है कि यह गुप्तचर हार्केनन्स का था, यानी कि इसका मतलब बेरन के लोगों ने इस आदमी को बहुत समय पहले ही दीवारों में चुनवा दिया था, ताकि जब एट्रेडिस के लोग यहाँ पर आए तो ये आदमी उन्हें जान से मार दे। इसके बाद हम हेलेना को देखते हैं जो बेरन के पास आई है। वो जेसिका से बहुत गुस्सा है क्योंकि उसने बिना परमिशन के पोल को उनकी खुफिया ट्रेनिंग दी है। हेलेना बेरन को कहती है कि तुम लेटो को जान से मार दो। वो कहती है कि लड़ाई के वक्त हम एम्परर के साइड में रहेंगे। जेसिका और पॉल मेरी प्रोटेक्शन में है, इसलिए उन दोनों को कुछ नहीं होना चाहिए। बेरन हेलेना को कहता है कि तुम चिंता मत करो, उन दोनों को छोड़ के मैं पूरे एट्रेडिस को जान से मार दूंगा। लेकिन हेलेना के जाने के बाद बेरन अपने एडवाइसर को उन दोनों को भी मारने को कहता है। इससे हमें पता चलता है कि बेरन एक क्रूर विचारों वाला आदमी है जो मर्सी नहीं जानता। इसके बाद हम एट्रेडिस की सेना को देखते हैं और यहाँ पर डंकन भी आ जाता है। डंकन को देखकर पॉल बहुत खुश होता है। डंकन लेटो को कहता है कि जितना हमने सोचा था उससे भी ज्यादा फ्रेमन इस रेगिस्तान में रहते हैं। दोस्तों, डंकन फ्रेमन्स के साथ रह चुका है और वो कहता है कि फ्रेमन से हमें कोई खतरा नहीं है। इसके बाद डंकन लेटो की मुलाकात फ्रेमन की लीडर स्टिलगार से कराता है। दोस्तों, लेटो एक नेकदिल राजा है। वो स्टिलगार के सामने दोस्ती का हाथ बढ़ाता है और उसे कहता है कि आज से कोई भी तुम लोगों पर अत्याचार नहीं करेगा। हमसे पहले यहाँ पर हार्किनन्स की राजनीति थी, लेकिन अब हम यहाँ पर आ गए हैं। हम लोग आपको किसी भी तरह की परेशानी नहीं देंगे। बट स्टिलगार उन्हें जल्दी से अपना काम पूरा करके वहां से जाने को कहता है। इसके बाद हम कुछ लोगों को देखते हैं जिनके बीच पोल भी बैठा है। यहाँ पर डंकन आता है और पोल को कुछ गिफ्ट्स भी देता है और कहता है कि ये गिफ्ट्स मुझे फ्रेमन ने दिए हैं, जैसे कि यह कंपास, सैंड कॉम्पैक्टर और स्टील सूट, जिसके बिना अगर कोई रेत में गया तो सैंड वर्म उन्हें जान से मार देंगे। इसके बाद लेटो अपनी टीम के साथ आराकिस के एक लोकेशन पर जाता है जहां पर स्पाइस की माइनिंग हो रही है। लेकिन तभी लेटो को पता चलता है कि हार्केनन्स जो पहले इन स्पाइस की माइनिंग करते थे, उन्होंने इन मशीनों की बुरी हालत करके रखी है। इन मशीनों की खराब हालत देखकर लेटो एम्परर की पॉइंट करीब मेडिएटर काइन से जाकर मुलाकात करता है।
यहाँ पर हमें पता चलता है कि काइन बेसिकली एक फ्रीमन ही होती है। यहाँ वो एट्रेडिस को कुछ स्टील सूट्स देती है और उन्हें कहती है कि ये सूट्स इस रेगिस्तान की गर्मी में आपके पसीने और सुसु को रिसाइकल करके आपको इस पीने के पानी में सर्व करता है। फ्रेमन के लिए ये स्टील सूट काफी ज्यादा मायने रखता है। वो कहते हैं कि इसी सूट की वजह से डेजर्ट में हम लोग अपनी जान बचा पाते हैं। इसके बाद ये सभी लोग उस मशीन के पास जाते हैं जो माइनिंग का काम कर रही है, जहाँ पर काइन उन्हें कुछ ड्रोन्स बताती है और कहती है कि ये ड्रोन्स हमें सैंड वर्म की लोकेशन स्पॉट करने में मदद करते हैं, ताकि वर्म के अटैक करने से पहले हम लोग सभी मशीनों को वहां से हटा सकें। तभी सभी की नज़र दूर रेत में जाती है। वो देखते हैं कि एक बड़ा सा सैंड वर्म उस माइनिंग की मशीन की तरफ आ रहा है, जिस वजह से लेटो जल्द से जल्द एक कैरियर बुलाता है। ये कैरियर बेसिकली कैरी करने का काम करता है, जो बेसिकली माइनिंग की मशीनों को एक जगह से दूसरी जगह पर लेके जाने का काम करता है। बट अचानक उस कैरियर का एक केबल टूट जाता है और वो मशीन वहां पर ही धड़ाम से गिर जाती है। तभी लेटो तुरंत अपने हॉप्टर को नीचे उतारता है ताकि वो वहां पर फंसे लोगों की जान बचा सके। ये देखकर पॉल और डंकन भी हेल्प करने के लिए नीचे उतर जाते हैं, मगर तभी पॉल को फिर से वही विजन्स आने लगते हैं जो हर वक्त उसे उसके सपनों में आकर सताते हैं। पॉल धीरे-धीरे करके उन्हें में खो जाता है। सैंडवर्म माइनिंग की मशीन की तरफ तेजी से आ रहा था और पॉल अपनी जगह से हिल भी नहीं रहा था। ये देखकर गर्नी तुरंत पॉल को बचाने के लिए चला जाता है और कैसे तैसे करके गर्नी और पॉल हॉप्टर के अंदर आ जाते हैं। जैसे ही इनका हॉप्टर टेक ऑफ करता है तभी एक बड़ा सा सैंडवर्म रेत से ऊपर आकर माइनिंग की मशीन को पलक झपकते ही निगल जाता है। इसके बाद ये सारे लोग अपने बेस्ट लोकेशन पर आते हैं, जहां पर लेटो काइंस को वहां पर पड़ी मशीनों की हालत के बारे में बताता है। लेटो कहता है कि अगर हमने जल्द से जल्द स्पाइस प्रोडक्शन चालू नहीं किया तो एक बहुत ही बड़ी मुसीबत खड़ी हो जाएगी, क्योंकि ये काम हमें खुद एम्परर ने दिया है। इस पर काइंस कहती है कि मैं इस काम में तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकती, तुम्हारे पास जो भी मशीनें हैं जैसी भी हालत में है तुम्हें उन्हीं से अपना काम चलाना पड़ेगा। हॉप्टर में बैठने से पहले पॉल की हालत बहुत ही खराब हो गई थी, इसीलिए पॉल की जांच करने के लिए एक डॉक्टर को बुलाया जाता है जिसका नाम है डॉक्टर यूवे, जो कि इस वक्त पॉल को चेक करता है। वो कहता है शायद उस रेत के पास जाने की वजह से पॉल की यह हालत हुई है, क्योंकि रेत में जो स्पाइस है वो नशीला है। तभी पॉल अपने माँ को अपने विजन्स के बारे में बताता है। वो जेसिका को कहता है कि मैंने फिर से मेरे विजन्स में उस लड़की को देखा है जिसकी आंखें नीली थी, लेकिन इस बार उसने मुझे मारने की कोशिश की। तभी मुझे क्रिस्ट नाइफ दिखा जिसे फ्रेमन एक पवित्र हथियार मानते हैं। वो कहता है कि मैंने मेरे विजन्स में मेरी बहन को भी देखा जो छोटी है। इसके बाद हम सिटुलिया स्किंडुस को देखते हैं। ये वो जगह है जहाँ पर एम्परर अपने आर्मी बैरन को दे रहा है।
एम्परर की आर्मी मिलते ही बैरन सीधा Arrakis की तरफ निकलता है Arrakis पर हमला करने के लिए। इसके बाद हम डॉक्टर यूवे को देखते हैं जो पॉल और लेटो को कुछ दवाएं दे रहा है ताकि उन्हें अच्छे से नींद आ सके। लेकिन गहरी नींद में भी लेटो की आंखें खुल जाती है। उसे कुछ आवाजें सुनाई देती है जिसकी वजह से वो धीरे-धीरे आगे बढ़ता है। लेकिन थोड़ी देर जाने पर उसे एक औरत नीचे गिरी हुई दिखती है, वो भी घायल हालत में। लेटो को कुछ समझ आता इससे पहले उस पर एक नीडल से कोई हमला कर देता है। वो नीडल लेटो के प्रोटेक्शन शील्ड को चीर के उसे बेहोश कर देती है। तभी हमें और लेटो को पता चलता है कि उस पर हमला डॉक्टर यूवे ने किया है। दोस्तों, डॉक्टर यूवे बेसिकली बैरन के लिए काम करता है क्योंकि बैरन ने उसकी वाइफ को कैद करके रखा है। लेकिन डॉक्टर ये सब कुछ बेबसी में कर रहा है, इसलिए वो लेटो से माफी मांगता है। उसके हाथों से उसकी रिंग भी निकाल लेता है। तभी वो लेटो के मुंह में एक नकली दांत लगा देता है। वो लेटो से कहता है कि इसमें जहर है, जब तुम बैरन से मिलोगे तब तुम इस दांत को अंदर चबा देना। उसके बाद अपने मुंह से एक हवा छोड़ना, जिस वजह से ये जहर हवा में घुल जाएगा और उसी वक्त बैरन की वहां पर ही मौत हो जाएगी और वो दिन तुम्हारी जिंदगी का आखिरी दिन भी होगा। इसके बाद हम गर्नी को देखते हैं जो अपने आर्मी के साथ बातें कर रहा है, लेकिन तभी अचानक बैरन की आर्मी आसमान से हमला कर देती है। ये देखकर गर्नी अपनी पूरी आर्मी के साथ बैरन की आर्मी पर हमला कर देता है। यहाँ पर एक घमासान युद्ध होता है। लेटो की आर्मी बैरन की आर्मी से डटकर लड़ती है, लेकिन बैरन की आर्मी बहुत ही ज्यादा थी। लेटो की आर्मी बहुत ही कोशिश करती है, लेकिन बैरन की आर्मी के सामने टिक नहीं पाती। ये देखकर डंकन तुरंत पॉल को बचाने के लिए भागता है। वो महल के अंदर जाता है जहाँ पर उसके सामने बैरन के आदमी थे। वो उन सभी का डटकर सामना करता है और सभी को मार गिराता है। अब डंकन पॉल के कमरे की तरफ जाता है, तभी उसे पता चलता है कि पॉल यहाँ पर नहीं है। दोस्तों, डंकन के यहाँ पर आने से पहले ही पॉल और जेसिका को बैरन के लोगों ने हॉप्टर में बैठा दिया था। बैरन के लोगों ने यह डिसाइड किया था कि वो लोग जेसिका और पॉल को सैंडवर्म के इलाके में फेंक देंगे ताकि सैंडवर्म इन दोनों को खा जाए। यहाँ पर जेसिका पॉल को इशारे में कहती है कि ये मोटा आदमी सुन नहीं सकता, इसलिए तुम अपनी वाणी यूज करो बाकी के लोगों पर। पॉल अपनी वाणी यूज करता है, लेकिन इसका असर बैरन के लोगों पर नहीं होता। यहाँ जेसिका एक छोटी सी सूटकेस को देखती है जिस पर डॉक्टर यूवी के क्लैन का साइन था। इसके बाद ये दोनों अपने पावर्स का यूज करके बैरन के लोगों को आपस में लड़ा देते हैं और हॉप्टर को क्रैश करा के सही सलामत नीचे रेत में आ जाते हैं। नीचे रेत में उतरते ही पॉल तुरंत अपनी सेना को देखने के लिए भागता है। जेसिका और पॉल को पता चल जाता है कि बैरन की आर्मी ने उनकी पूरी आर्मी को तबाह कर दिया है। इसके बाद रात बिताने के लिए ये दोनों एक टेंट में बैठ जाते हैं, लेकिन टेंट में वो स्पाइस था जिसका नशा पॉल को होने लगता है।
जेसिका पॉल को कैसे तैसे करके होश में लाती है। इसके बाद हम लेटो को देखते हैं जो बेहोशी के हालत में बेरन के सामने बैठा था। यहाँ पर डॉक्टर यूए बेरन से अपने वाइफ को मांगते हैं। ये सुनकर बेरन डॉक्टर यूए को जान से मार देता है। इसके बाद बेरन लेटो के पास जाता है। बेरन को अपने सामने देखकर लेटो अपने नकली दांत को दबा देता है और मुंह से उस जहर को हवा में फैला देता है। इस वजह से लेटो मर जाता है और साथ ही बेरन के भी कुछ आदमी मारे जाते हैं। इसके बाद में जब बेरन के आदमियों को पता चलता है कि कमरे में जहरीली हवा फैल गई है तो वो उस हवा को बाहर निकालने के लिए उस कमरे का दरवाजा खोलते हैं। तभी हम देखते हैं कि बेरन अपनी जान बचाने के लिए ऊपर की दीवार पर चिपका हुआ है। इसके बाद में हम पॉल को देखते हैं जिसके हाथ में डॉक्टर यूवे का बैग था। उस बैग में उसे अपने पिताजी की रिंग मिलती है। ये देखकर दोनों को पता चल जाता है कि लेटो अब इस दुनिया में नहीं रहा। तभी उसे एक और विजन आता है। उस विजन में वो उस लड़की के साथ मिलकर एम्परर की आर्मी से लड़ रहा है। इन बातों से पॉल समझ आता है कि शायद से ये विजन्स आने वाली लड़ाई का इंडिकेशन है। इसके बाद ये दोनों रेत से बाहर आते हैं और एक जगह पर पहुंचते हैं जो जगह काइंस की है। तभी इन्हें पता चलता है कि डंकन भी इन्हें ढूंढते हुए वहां पर आ गया है। यहाँ पर डंकन पॉल से कहता है कि डॉक्टर यूवे के पास एक ट्रैकिंग डिवाइस था जिसकी वजह से मैं तुम्हें ढूंढ पाया और काइंस भी अब हमारी मदद करने वाली है। दोस्तों, काइंस की ये जगह बेसिकली एक टेस्टिंग की जगह है। काइंस इन लोगों को बताती है कि काफ़ी समय पहले लोगों को इस जगह पर रहने के लिए कुछ टेस्ट किए जा रहे थे, लेकिन स्पाइस की खोज के बाद ये एक्सपेरिमेंट्स बंद हो गए। यहाँ पर पॉल सभी को कहता है कि पिताजी के कहने के मुताबिक मैं फ्रेमन्स को अपने साथ मिलाकर बेरन की आर्मी के खिलाफ लड़ूंगा। मैं अपनी आर्मी को और भी बड़ा करके एम्परर के साथ युद्ध लड़ूंगा। इन लोगों की बातें चली रही थी तभी यहाँ पर बेरन के लोग पहुंच जाते हैं। पॉल को बचाने के लिए डंकन उसे उस कमरे में बंद कर देता है और बेरन के लोगों से लड़ने चला जाता है। पॉल के विजन के मुताबिक डंकन पॉल की जान बचाते हुए मर जाता है। वहीं पर काइंस एक खुफिया रास्ते से पॉल और जेसिका को बचाकर लेकर चली जाती है। काइंस एक गुफा में जेसिका और पॉल को हॉफ्टर का रास्ता बताती है और खुद बेरन के आदमियों से लड़ने के लिए चली जाती है। काइंस जानती थी कि वो इस वक्त अकेली है, इसलिए वो अपने एक डिवाइस के जरिए रेत में एक घर्षण पैदा करती है। लेकिन तभी बेरन के आदमी वहां पर आ जाते हैं और काइंस को चोटिल कर देते हैं। बट काइंस के घर्षण की वजह से एक बड़ा सा वर्म उन सभी को खा जाता है। इसके बाद पॉल और जेसिका अपने हॉप्टर को लेकर वहां से बचकर निकल रहे होते हैं। तभी बेरन के लोग उनके पीछे पड़ जाते हैं। इन लोगों से बचने के लिए ये दोनों एक सैंडस्टॉर्म में घुस जाते हैं, लेकिन हवा का प्रभाव ज्यादा होने की वजह से इनका हॉप्टर क्रैश हो जाता है। इसके बाद हम बेरन को देखते हैं जो खुद को एक काले लिक्विड में डालकर ट्रीटमेंट कर रहा है। तभी यहाँ पर रेवन आ जाता है।
वो बैरन को बताता है कि एक बड़े से सैंड स्टॉर्म में पॉल और जेसिका की मौत हो गई है। ये सुनकर बैरन रेवन को सारे के सारे फ्रेमन्स को मारने का ऑर्डर दे देता है, ताकि फ्यूचर में कोई भी अपनी टीम बनाकर उसके खिलाफ जंग न छेड़ पाए। वहीं दूसरी तरफ पॉल और जेसिका होप्टर में मिले स्टील सूट्स को पहन लेते हैं। ये दोनों डंकन ने दिए कंपास के जरिए फ्रेमन के कबीले को ढूंढने की कोशिश करते हैं। साथ ही वो सैंडवर्म से बचने के लिए फ्रेमन्स की चाल चलते हैं, लेकिन फिर भी ये दोनों सैंडवर्म को अट्रैक्ट करने से नहीं रोक पाते और एक बड़ा सा सैंडवर्म इन दोनों की तरफ तेजी से आने लगता है। ये दोनों उस वर्म से बचने के लिए बहुत तेजी से भागते हैं। ये दोनों एक पहाड़ के पत्थर पर जाकर रुक जाते हैं। वो वर्म अपना बड़ा सा मुंह बाहर निकलता है, लेकिन रुक जाता है। तभी पॉल को घर्षण पैदा करने वाले डिवाइस का आवाज सुनाई देता है। वो सैंडवर्म उस आवाज की दिशा में चला जाता है। इसके बाद थोड़ी देर आगे जाने के बाद कुछ फ्रेमन्स इन दोनों को घेर लेते हैं। यहाँ पर पॉल को पता चलता है कि ये लोग स्टिलगार के ही आदमी हैं। स्टिलगार के लोग पॉल और जेसिका के सैंडवर्म से बचने के तरीकों को देखकर बहुत ही इंप्रेस हो गए थे। इस बात से सभी लोगों को लगने लगता है कि पॉल ही इन सभी का मसीहा है। यहाँ पर पॉल पहली बार चांदनी से मिलता है, लेकिन वो उसे अपने विजन्स के बारे में कुछ नहीं बताता। स्टिलगार इन दोनों को अपने कबीले में शामिल करने के लिए तैयार हो जाता है, लेकिन इन्हीं में से एक साथी जेमी को स्टिलगार पर बिल्कुल भरोसा नहीं होता। जेमी कहता है कि मैंने ही अपने थंपर से उस वर्म को तुम लोगों से दूर किया, मैंने तुम्हें सिर्फ इस वजह से बचाया ताकि मैं भी देख पाऊं कि क्या तुम सच में इस काबिल हो कि तुम हमारे मसीहा बन सको। वो अपने लीडर स्टिलगार के डिसीजन को नहीं मानता और पॉल को लड़ने की चुनौती देता है। पॉल भी जेमी से लड़ने के लिए मान जाता है। तभी पॉल को विजन्स आने लगते हैं और उन विजन से पॉल को पता चलता है कि अगर उसे अपने अंदर के मसीहा को जगाना है तो Paul Atreides को मरना होगा, यानी खुद को। इसके बाद चांदनी पॉल के पास आती है और उसे अपना पवित्र क्राइस्ट नाइफ देती है, सेम वैसा ही नाइफ जैसा पॉल ने अपने विजन में देखा था। पॉल यहाँ पर चांदनी को कुछ बताना चाहता था, लेकिन वो कुछ नहीं कहता। यहाँ पर चांदनी पॉल को कहती है कि मैं तुम्हें अपना मसीहा नहीं मानती, मैं तुम्हें ये नाइफ सिर्फ इसलिए दे रही हूँ ताकि तुम एक योद्धा की मौत मरो, ना कि किसी निहत्थे की मौत। इसके बाद में जेमी और पॉल की एक तगड़ी फाइट हमें दिखाई जाती है। पॉल अपनी टेक्निक से जेमी को हराता है और उसे सरेंडर करने को कहता है। तभी सभी लोग जोर-जोर से चिल्लाने लगते हैं। यहाँ पर स्टिलगार कहता है, लगता है इसे हमारे नियम मालूम नहीं है, हम फ्रेमन किसी के भी सामने नहीं झुकते। तभी जेसिका कहती है कि पॉल ने आज तक किसी को भी जान से नहीं मारा है। इसी बीच पॉल को उसके विजन्स बार-बार कह रहे थे कि तुम मसीहा तभी बनोगे जब तुम अपने अंदर के Paul Atreides को मारोगे, यानी अपने विचारों को मारोगे और फ्रेमन की तरह बनोगे। तभी पॉल अपने क्राइस्ट नाइफ से जेमी को मार देता है। ये देखकर सभी लोग चौंक जाते हैं और पॉल और जेसिका को अपने कबीले में शामिल कर देते हैं।
तभी पॉल स्टिलगार को कहता है कि मैं आप लोगों की मदद से एम्परर के पूरे राज को खत्म करना चाहता हूँ। स्टिलगार भी पॉल की बातों को मान लेता है और उसे अपने कबीले में शामिल कर देता है। इसके बाद थोड़ी दूर आगे जाने के बाद पॉल और जेसिका एक फ्रेमन को सैंडवर्म की सवारी करता हुआ देखते हैं। यहाँ पर चांदनी इन दोनों को कहती है कि ये तो बस एक शुरुआत है और इसी के साथ ये मूवी यहाँ पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, ये थी Dune Part 1 मूवी। आपको ये मूवी और हमारी वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट कर कर बताइए। मिलते हैं आप सभी से आपके अपने चैनल पर किसी और वीडियो में। टिल देन टेक केयर और जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलना।
One day, the legend will be born.